नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। UPTET की तैयारी के क्रम में हमने गणित के पूरे चैप्टर अपलोड कर दिए हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और पर्यावरण अध्ययन और बाल विकास से भी संबंधित मैंने कुछ वीडियो अपलोड कर दिए हैं। और UPTET परीक्षा कल है, इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिए। ऐसा ना हो इनमें से कोई क्वेश्चन फंस जाए और आप देखें ना हो और आपका थोड़ा सा नुकसान हो जाए। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए। ये क्वेश्चन मैंने सरकारी पुस्तकों से लिए हुए हैं, इसलिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। सबसे पहले ये बता दूं, जो लोग चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी का निशान जरूर दबा दें ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, संविधान को किस दिन संपूर्ण भारत में लागू किया गया? तो दोस्तों सही उत्तर है 26 जनवरी 1950। इसीलिए 26 जनवरी के दिन हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं संविधान को लागू होने के उपलक्ष्य में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मूल संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो उत्तर इसका है 22 भाग थे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूचियां थीं। लेकिन जो अनुसूचियों की संख्या इस समय बढ़कर 12 हो गई है। ठीक है, पहले कितनी थी? 8 थी और अब 12 हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो वो है 10 दिसंबर को मानवाधिकार या विश्व मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। संविधान के किस संशोधन में शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार में जोड़ दिया गया? वर्ष 2002 के 86वें संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 का। ये अनुच्छेद जरूर याद रखिएगा, केवल अनुच्छेद भी पूछा जा सकता है, या फिर अगर पूछ दे संशोधन कौन सा था तो वो था 86वां संशोधन। बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? वो थे आपके कैलाश सत्यार्थी। दोस्तों इन कैलाश सत्यार्थी की एक बात और बता दूं, 2014 में इनको शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगर ये पूछ ले 2014 में किस भारतीय को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो वो थे कैलाश सत्यार्थी, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, नीति निर्देशक तत्वों को किस देश से लिया गया है? वो है आयरलैंड। शिक्षा को किस सूची में रखा गया है? समवर्ती सूची में। सबसे पहले बता दूं दोस्तों, तीन तरह की सूची होती हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। ठीक है, जो विषय केंद्र सरकार के अंतर्गत आते हैं वो संघ सूची में रखे जाते हैं, जो कार्य राज्य के अंतर्गत आते हैं वो राज्य सूची में रखे जाते हैं, और जो दोनों के अंतर्गत आते हैं वो समवर्ती सूची में रखे जाते हैं। इसमें दोनों की जिम्मेदारी होती है, राज्य और केंद्र दोनों की। आगे बढ़ते हैं। सरकार के अंग बताओ। इसका उत्तर है व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या बताओ। दोस्तों सबसे पहले बता दूं, कुल सदस्य होते हैं 250 और इस समय वर्तमान में है 245। ठीक है, आगे बढ़िए। राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत करता है? तो 12 सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है राज्यसभा के लिए। जब विधेयक किसी मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं सरकारी विधेयक। और जब कोई विधेयक मंत्री के अलावा कोई और सदस्य संसद का पेश करता है तो इसे गैर सरकारी विधेयक कहते हैं। क्या कहते हैं? गैर सरकारी विधेयक। और मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाए तो सरकारी, अगर कोई अन्य सदस्य प्रस्तुत करे तो वो होता है गैर सरकारी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राज्य में स्थित विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। नकदी फसलों के कुछ उदाहरण दो। गन्ना, कपास, जूट, तिलहन, तंबाकू इत्यादि। आगे देखिए, भारत में सिंचाई सर्वाधिक किस साधन से की जाती है? तो सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है अट्ठावन पॉइंट सात प्रतिशत कुआं और नल। प्रश्न संख्या पंद्रह, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? वो है एल्युमिनियम का। भारत में हीरा सर्वाधिक किस राज्य में पाया जाता है? पन्ना नामक जगह छत्तीसगढ़ में। रूबी क्या है? विशेष प्रकार का अभ्रक है जो कि झारखंड में पाया जाता है। कलपक्कम परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र किस राज्य में स्थित है? वो तमिलनाडु में स्थित है। भारत में प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया? तारापुर महाराष्ट्र में। सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क उड़ीसा में स्थित है। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? मैनचेस्टर, मानचेस्टर कुछ भी पूछ ले तो उसे अहमदाबाद कहा जाता है भारत का। ठीक है, रेलगाड़ी के इंजन पश्चिम बंगाल में किस क्षेत्र में बनते हैं? तो वो चितरंजन में बनते हैं। और बात कर ले कि रेलगाड़ी के इंजन उत्तर प्रदेश में कहाँ बनते हैं? तो वो है वाराणसी में। ठीक है, दो ही जगह बनते हैं, एक चितरंजन में, एक वाराणसी में बनते हैं। ठीक है, और अगर बात करें रेलगाड़ी के डिब्बों की, तो रेलगाड़ी के डिब्बे कपूरथला पंजाब में बनते हैं। रेलगाड़ी के डिब्बे याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। आगे बढ़ते हैं। रेलवे के कोंकण परियोजना किन दो राज्यों के मध्य चलाई गई? महाराष्ट्र और कर्नाटक के मध्य। देश में प्रथम मेट्रो किस राज्य में चलाई गई? कोलकाता पश्चिम बंगाल में। सबसे बड़ा राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा है? गंगा नदी पर स्थित इलाहाबाद से हल्दिया के बीच 1620 किलोमीटर सबसे लंबा मार्ग है। ठीक है, जलमार्ग की बात हो रही। भारत में सबसे लंबी तट रेखा किस राज्य की है? गुजरात की है। भारत में डाक प्रणाली की शुरुआत किस वर्ष की गई? दोस्तों ये सारे क्वेश्चन मैंने परिषदीय पुस्तकों से लिए हैं और पीएनपी ने साफ कहा था कि इस बार का पेपर हम परिषदीय पुस्तकों से ही बनाएंगे, इसलिए दोस्तों ये सारे क्वेश्चन मैंने उन्हीं किताबों से लिए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत में डाक प्रणाली की शुरुआत किस वर्ष की गई? सत्रह सौ छाछठ में। इंटरनेट पर प्रयोग किए जाने वाले डब्ल्यू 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 का विस्तारित रूप बताओ। वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, जिसे आपने वेबसाइट में देखा होगा W W dot Google dot com, तो वो डब्ल्यू जो है वो है वर्ल्ड वाइड वेब। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात 912 है। और बात करें अगर देश की, भारत देश की, तो वो है 943। दोस्तों इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, भारत देश बड़ा है इसलिए लिंगानुपात ज़्यादा है और उत्तर प्रदेश छोटा है 912, इसलिए ये ट्रिक मैंने बता दी कि बड़ा है भारत तो 943 और छोटा है उत्तर प्रदेश तो 912, ठीक है। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार देश की कितनी प्रतिशत जनसंख्या साक्षर है? तो देश की जनसंख्या साक्षर है तिहत्तर प्रतिशत और उत्तर प्रदेश छोटा है भारत से तो उत्तर प्रदेश की साक्षर जनसंख्या का प्रतिशत है सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत, ठीक है, ये याद रखिएगा। ओके दोस्तों, चलते मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपका चाहे Ctet हो, चाहे आपकी शिक्षक भर्ती हो, चाहे आपका पुलिस की तैयारी हो, एसएससी बैंकिंग, जो भी तैयारी है वो सब मैं इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल पर कराऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को मिस ना करें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।